बर्फिले तूफान के बीच ड्यूटी करता दिखा सेना का जवान लोग बोले आपको दिल से सेलोट है आईए जानते इस जवान के बारे में हमारे देश के जवानों के लिए एक लाई तो बनता ही है दोस्तों दोस्तों देश भर में इन दिनों कडाके की ठंड पड़ रही है ऐसे में लोग घर में रजाई में दुबक कर बैठे हुएं वहीं कुछ लोग हीटर ओन करके सरदी में गर्मी के मज़े ले रहे हैं लेकिन हर किसी की किस्मत ऐसी नहीं होती है अब हमारे भारती जवानों को ही देख लीजे ये जवान भयंकर गर्मी से लेकर कडाके की ठंड तक हर मौसम में देश की सुरक्षा में लगे रहते हैं अब इससे जुड़ा एक वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत ज़ादा वायरल हो रहा है इसे देखकर लोग भारती जवानों को सलाम कर रहे हैं दरसल इन वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि सेना का एक जवान भारी बर्फ बारी के बीच अपने हाँच में राइफल लेकर तैनात खड़ा है अगर आप भी सेना से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को ज़ादा से ज़ादा शेयर करें वो इतने कड़ाके की ठंड में भी बाहर बर्फ बीच में खड़ा अपनी ड्यूटी कर रहा है बर्फिले तूफान के चलते बर्फ उसके घुटनों तक जमा हो गई है आप कलपना कर सकते हैं कि वहां का महौल कितना ठंडा होगा ऐसी कड़कडाती ठंड में भी जवान को हर पल चोकनना रहना पड़ता है यदि दुश्मन सामने आ जाए तो इसी मौसम में लड़ना पड़ता है ऐसी ठंड में जवान कई किलोमीटर पैदल भी चलते हैं यदि वो ये काम ना करें तो हम अपने घरों में रजाई में घुसकर चैन की नीन नहीं ले सकते हैं देश की रक्षा और हमारी सुरक्षा के लिए ये जवान बहुत कुछ सहते हैं भारती जवानों के इस वीडियो को पियारो उदमपूर मिनिस्ट्री ओफ डिफेंस ने अपने ओफिशल हैंडल पर साजा किया है अभी तक इसे दस लाग से अधिक व्यूज मिल चुके हैं ये वीडियो देख लोग भावख हो रहे हैं जवान की तारीफ में लगातार कॉमेंट्स आ रहे हैं एक यूजर ने लिखा कि जवानों को देश की रक्षा के लिए नमन है वही दूसरे ने लिखा हमारे जवान कितने मुश्किल हालातों में डटे रहते हैं उन्हें हमारे दिल से सल्यूट है फिर एक कॉमेंट आता है कि ये नजारा देख मेरे मन में जवानों के प्रति रिस्पेक्ट और भी वड़ गई है हमारे इन जवानों के लिए कॉमेंट में भारत माता की जैय लिखना बिल्कुल न भूले हमारे इस वीडियो को लाइक करें इस वीडियो को फेस्बुक और वाटसप के जरी जादा से जादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें